हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel RK Nursing Academy में। फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में मैं आप लोगों के लिए टेस्ट नंबर 11 लेकर आया हूँ। फ्रेंड्स, इससे पहले हमारे 10 टेस्ट पेपर और आ चुके हैं। अगर आप लोगों ने सॉल्व नहीं किया तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, जिससे आप आसानी से उन टेस्ट पेपर को भी सॉल्व कर पाएंगे। फ्रेंड्स, ये टेस्ट पेपर सभी नर्सिंग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, जैसे कि all state NHM staff nurse exam, all state CHO exam, all AIIMS exam, all PGI exam, जितने भी नर्सिंग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, बेसिकली फ्रेंड्स ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन हमने Child health nursing chapter के SGPGI एग्जामों में पिछले वर्ष पूछे गए क्वेश्चन सिलेक्ट किए हुए हैं। SGPGI एग्जामों में पूछे गए हमने क्वेश्चन सिलेक्ट किए हुए हैं। ओके फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप कोशिश करें कि सभी क्वेश्चंस के आंसर हमें कमेंट बॉक्स पे दें। फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन है, in the following which is not preventive measure for tetanus neonatorum. निम्नलिखित में से टेटनस नियोनेटोरम के लिए कौन सा निवारक उपाय नहीं है? फ्रेंड्स, आप लोग क्वेश्चंस का राइट आंसर गेस करें। टीटी वैक्सीनेशन है, फॉलो 5 क्लीन रूल ये भी है, TT immunization during productive age ये भी है। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर है option number D, penicillin antibiotic tetanus neonatorum के लिए निवारक उपाय नहीं है। फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 2 है, the nurse evaluates the adequacy of neonates oxygen by monitoring. किसका मूल्यांकन करके बच्चे की ऑक्सीजन की पर्याप्तता का आकलन करती है एक नर्स, किसका मूल्यांकन करके? फ्रेंड्स, आप लोग क्वेश्चंस का राइट आंसर गेस करें। फ्रेंड, क्वेश्चंस का राइट आंसर है option number C, arterial blood gas level का आकलन करके एक नर्स इवेल्युएट्स करती है neonatorum adequacy of neonatorum oxygen का। ठीक है friends. फ्रेंड, क्वेश्चन नंबर 3 है, the most important complication of mumps in post pubertal male is. Post pubertal male में मम्स की मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉम्प्लिकेशन कौन सी होती है? फ्रेंड्स, क्वेश्चंस का आप लोग राइट आंसर गेस करें। फ्रेंड, क्वेश्चंस का राइट आंसर है option number B, sterility. Sterility मतलब फ्रेंड्स बांझपन, बांझपन हो जाता है मम्स के द्वारा। ठीक है फ्रेंड्स।
फ्रेंड क्वेश्चन नंबर फोर है, parents of hospitalised infants should be encouraged to stay with their child to help decreased. Hospital में भर्ती एक बच्चे के साथ माँ या उसके पेरेंट्स को भी एडमिट होना पड़ता है, तो वो किस बात के लिए इनकरेज करें बच्चे को। फ्रेंड्स आप लोग क्वेश्चंस का राइट आंसर गेस करें। Separation anxiety, option number B इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर है। अगर बच्चा अकेला अस्पताल में भर्ती होगा तो उसको सेपरेशन एंग्जाइटी होने की संभावना है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, question number five, during the first year after birth of an infants birth weight normally. Friends question का राइट आंसर गेस करें, डबल ट्रिपल या कितना हो जाएगा उसका birth weight after first year में, बारह महीने में कितना हो जाता है। फ्रेंड्स हमने बहुत सारे क्वेश्चंस में इस क्वेश्चंस का आंसर दिया है। फ्रेंड्स क्वेश्चंस का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ट्रिपल हो जाएगा वन ईयर में। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, the freshly prepared O R S oral rehydration solution should be used within. अगर ओ आर एस का सोल्यूशन फ्रेश बनाया गया है तो उसको कितनी देर के मतलब कितनी देर में यूज़ कर लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है फ्रेंड्स, ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर जो ओ आर एस सोल्यूशन है वो यूज़ कर लेना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends question number seven, which of the following is a manifestation of pyloric stenosis. Friends pyloric stenosis की का मैनिफेस्टेशन निम्नलिखित में से क्या है, क्या उसके लक्षण क्या है। फ्रेंड्स राइट आंसर गेस करें। फ्रेंड क्वेश्चन का right answer option number A, projectile vomiting. ठीक है फ्रेंड्स, बहुत सारे टेस्ट पेपर में हमने ये क्वेश्चन डिस्कस किया है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight, which of the following would the nurse recognise the most characteristic of cerebral palsy. Friends which of the following should nurse recognize the most characteristic of cerebral palsy. Friends right answer guess करें। सेरेब्रल पाल्सी का मोस्ट कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या है। फ्रेंड्स राइट आंसर गेस करें। It appears at birth और during first two year of life, या तो या जन्म के समय दिखाई देता है या दो साल के अंदर, जन्म के दो साल के अंदर दिखाई देता है। ठीक है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर नाइन है, oxygenated blood enter the fetal circulation from umbilical vein via. Oxygenated blood fetal circulation में अम्बिलिकल वेन द्वारा, आ, किस वेन द्वारा एंटर होता है? अम्बिलिकल के वेन, अम्बिलिकल वेन में किसके द्वारा एंटर होता है? फ्रेंड्स आप लोग क्वेश्चंस का राइट आंसर गेस करें। फ्रेंड क्वेश्चंस का राइट आंसर है option number A, ductus venosus. Ductus venosus के द्वारा एंटर होता है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten, which of the following are sign of post mature newborn. Post mature newborn के निम्नलिखित में कौन से साइन हैं? फ्रेंड्स आप लोग क्वेश्चंस का राइट आंसर किस करें। जब बच्चा 280 दिन के बाद पैदा होता है या उससे दो वीक बाद, मतलब 292 डेज तक अगर बच्चा पैदा होता है तो उसे पोस्ट मैच्योर्ड न्यूबॉर्न बोला जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो उस, उसका साइन क्या है? फ्रेंड्स राइट आंसर है option number B, brittle finger nail, यानी भांगूर नाखून, उसके जो नाखून होते हैं वो बड़े-बड़े हो जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, हाथों और पैरों के। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven, recommended site of administration of DPT in infant is. DPT जो वैक्सीन है उसकी रिकमेंडेड साइट क्या होती है बच्चे में इंसर्ट करने के लिए, बच्चे में एडमिनिस्टर करने के लिए रिकमेंडेड साइट क्या होती है? डीपीटी डिफ्थीरिया पर्टुसिस टेटनस की जो वैक्सीन है वो किस साइट में लगाई जाती है? फ्रेंड्स ये क्वेश्चन पूछ रहा है। फ्रेंड क्वेश्चन का राइट आंसर है option number A, deltoid. Deltoid muscles, जो कंधे की मसल्स होती हैं हमारे, जो बॉडी में कंधे की मसल्स होती हैं, ये वाली मसल्स कंधे की फ्रेंड्स, वहाँ पर ये इंसर्ट करवाई जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, कंधे की मसल्स में, शोल्डर मसल्स में। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twelve, which of the following congenital cardiovascular disorder in is consider acyanotic. Friends निम्नलिखित में कौन सा कंजेनिटल कार्डियोवैस्कुलर डिसऑर्डर है जो एसाइनेटिक को कंसीडर करता है? फ्रेंड्स क्वेश्चन का राइट आंसर है option number D, patent ductus arteriosus. ठीक है फ्रेंड्स, जबकि ये जो तीनों हैं tricuspid atresia, tetralogy of Fallot और ट्रंकस आर्टेरियोसस, ये तीनों साइनोटिक डिसऑर्डर है। ठीक है फ्रेंड्स, ये साइनोटिक है, ये एसाइनोटिक है, पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस।
नेक्स्ट क्वेश्चन है friend question number 13, the nurse can expect that a normal newborn infant should be double double his weight by. कितने दिन में बच-, नए जन्मे बच्चे का वजन जन्म के वजन का दोगुना हो जाएगा? फ्रेंड्स राइट आंसर गेस करें, दोगुना। फ्रेंड्स राइट आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी 6 मंथ। ठीक है फ्रेंड्स, इसका मोस्ट अप्रोप्रिएट जो आंसर है वो 5 मंथ है। ठीक है फ्रेंड्स, 5 मंथ में बच्चे का वजन जन्म के वजन का दोगुना हो जाता है। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 14, initial nursing assessment of an infant suffering with acute diarrhoea and dehydration reveals. अगर कोई बच्चा एक्यूट डायरिया और डिहाइड्रेशन, सॉरी डिहाइड्रेशन, निर्जलीकरण और एक्यूट डायरिया से ग्रसित है तो उस पर, अ, मतलब क्या लक्षण दिखाई देंगे, क्या असेसमेंट करके उसको उसकी फाइंडिंग की जाएगी, किस चीज़ का आकलन करना होगा? फ्रेंड्स राइट आंसर है इसका option number A skin turgor. Skin turgor इसके लिए राइट आंसर है फ्रेंड्स। स्किन टर्गर होता है अगर बच्चे की स्किन को दबाया जाए, फ्रेंड्स जैसे ये स्किन है इसको अगर दबाया जाए तो फ्रेंड्स ऐसे हो जाती है स्किन। ठीक है, तो ये अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे अगर डिहाइड्रेशन नहीं है, आ, अगर डिहाइड्रेशन नहीं है तो ओरिजिनल पोजीशन में तुरंत आ जाएगी, ऐसे फ्लैट हो जाएगी। लेकिन अगर फ्रेंड्स बच्चा डिहाइड्रेशन से ग्रसित है तो ये अपने ओरिजिनल स्थिति में आने, आने के लिए काफ़ी टाइम लेगी, 1-2 सेकंड लेगी, तो इसको स्किन टर्गर के नाम से भी बोला जाता है। ठीक है फ्रेंड्स। फ्रेंड क्वेश्चन नंबर 15 है, severe muscle wasting, growth failure and loss of subcutaneous fat are the feature of. किस, अ, बीमारी के ये फीचर हैं? Muscles wasting, growth failure and loss of subcutaneous fats, किस बीमारी के, अ, ये लक्षण है फ्रेंड्स? ये है ऑप्शन नंबर डी इसके, इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर है, मरस्मस डिसीज के ये फीचर हैं। मरस्मस एक प्रोटीन एनर्जी मल न्यूट्रिशन है। ठीक है फ्रेंड्स, ऊर्जा और प्रोटीन कुपोषण के नाम से जाना जाता है मरस्मस डिसीज को। ठीक है फ्रेंड्स, ये ऊर्जा और प्रोटीन की कमी से होने वाला एक रोग है। फ्रेंड क्वेश्चन नंबर 16 है, at which age child can start to brush his teeth. बच्चा किस उम्र में अपने दांतों को ब्रश करना स्टार्ट कर देता है? फ्रेंड्स राइट आंसर गेस करें। फ्रेंड क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 3 साल में बच्चा अपने दांतों को ब्रश करना स्टार्ट कर देता है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है friend question number 17, after birth of baby breast feeding should be started. बच्चे के जन्म के कितनी देर के बाद ब्रेस्ट फीडिंग स्टार्ट, अ, कर देनी चाहिए? तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर है option number, uh, B, within half an hour, मतलब आधा घंटा के अंदर स्टार्ट कर देनी चाहिए अगर नॉर्मल डिलीवरी हुई है तो। नॉर्मल डिलीवरी के दौरान नॉर्मल डिलीवरी के दौरान हाफ एंड आवर में, और फ्रेंड्स अगर सीजेरियन हुई है तो उसके लिए राइट आंसर होगा विद इन टू आवर्स। ठीक है फ्रेंड्स, ये उसके लिए सीजेरियन के लिए राइट आंसर होगा। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eighteen, Priya, a five year old girl is suffering from acute respiratory infection, she could be given. उसको क्या देना पड़ेगा अगर वो एक्यूट रिस्पिरेटरी इन्फेक्शन से ग्रसित है? एक बच्ची पाँच साल की है और वो एक्यूट रिस्पिरेटरी इन्फेक्शन से ग्रसित है, उसको खाने में क्या देना पड़ेगा? फ्रेंड्स राइट आंसर होगा इसके लिए option number A, plenty of fluids and foods, ढेर सारे फल और। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nineteen, a baby lift his hand hearing heart voice is called. अगर बच्चा अपने हाथों को उठाता है कब? जब वो हार्ड आवाज़ सुनता है तो वो अपने हाथों को उठाता है, तो उसको क्या कहा जाएगा? फ्रेंड्स आप लोग क्वेश्चंस का राइट आंसर गेस करें। फ्रेंड क्वेश्चंस का राइट आंसर है option number C, Moro startle. Next question है friend question number twenty, which of the following area is most common site of cancer in children. निम्न में से कौन से एरिया सबसे कॉमन साइट है चिल्ड्रन में कैंसर का? बच्चों में कैंसर का सबसे कॉमन साइट क्या है? फ्रेंड्स राइट आंसर है इस क्वेश्चन का option number C, bone marrow. Bone marrow cancer सबसे कॉमन कैंसर है बच्चों में, सबसे कॉमन साइट है ये बच्चों में कैंसर का, बोन मैरो। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है friends question number twenty one, in case of newborn show sign of asphyxia at birth, nurse should be immediate. अगर एस्फाक्सिया का साइन नर्स देखती है बच्चे में तो उसको इमीडिएट क्या प्रिकॉशन लेनी चाहिए? तो फ्रेंड्स राइट आंसर इस क्वेश्चन के लिए होगा option number B, clear the airway. Airway को तुरंत क्लियर करना है। एस्फेक्सिया का मतलब होता है फ्रेंड्स जो हमारी बॉडी, बच्चे की बॉडी पे ऑक्सीजन की मात्रा बहुत अगर कम दिखाई दे रही है तो उस समय एयरवे को क्लियर करना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, ताकि वो अच्छे से सांस ले सके और ऑक्सीजन की कमी पूरी हो सके। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty two, all are the essential requirement of nursing care of children with severe diarrhoea except. Severe diarrhoea में निम्नलिखित में से कौन सी नर्सिंग रिक्वायरमेंट नहीं है? फ्रेंड्स आप लोग क्वेश्चंस का राइट आंसर किस करें। फ्रेंड्स क्वेश्चंस का राइट आंसर है option number B, taking weight daily, ये रिक्वायरमेंट नहीं है। इसके अलावा ये सभी हैं, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ फ्लूइड्स ओरली, इसके बाद रिप्लेसिंग लॉस, कैलोरी और मेंटेन नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर, ये सब हैं। और जबकि टेकिंग वेट Taking weight daily ये नहीं है रिक्वायरमेंट। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty third. Twenty third number question है friends, a tracheo oesophageal fistula should be suspected in a neonates immediately after birth if one of the following is present. Tracheo oesophageal fistula बच्चे में प्रेजेंट है, अगर निम्नलिखित में कौन सा प्रेजेंट, निम्नलिखित में क्या प्रेजेंट है तो ये ट्रेको इसोफेजियल फिस्टुला होने की संभावना है बच्चे में। फ्रेंड्स क्वेश्चंस का आप लोग राइट आंसर गेस करें। अगर बच्चे में excessive amount of frothy saliva in his mouth है तो ये ट्रेको एसोफेजियल फिस्टुला होने की संभावना है बच्चे में। ठीक है friends, excessive amount of frothy saliva in the mouth, ये राइट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए फ्रेंड्स। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty four, cyanosis in a child can be seen in all the places mentioned below except. Cyanosis सभी स्थानों पे बच्चे के दिखाई देता है, किसको एक को छोड़कर साइनोसिस बच्चे के सभी स्थानों पर दिखाई देता है। फ्रेंड क्वेश्चंस का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, स्क्लेरा को छोड़कर साइनोसिस बाकी हर जगह दिखा, देखा जा सकता है बच्चे में। ठीक है friends, tongue, nail beds and lips. Next question है friend question number twenty five, strongest stimulus of lactation is by. Friends आप लोग क्वेश्चंस का राइट आंसर किस करें। फ्रेंड क्वेश्चंस का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सकिंग मतलब चूसना। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty six, which component lack in human milk. मानव दूध में कौन सा कंपोनेंट नहीं पाया जाता? कौन? विटामिन डी, कैल्शियम, आईजीए या मैग्नीशियम। फ्रेंड्स क्वेश्चन का राइट आंसर किस करें। एंड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number B, vitamin D human milk में नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है friend question number twenty seven, which classification of drugs may be used in children to treat enuresis. Enuresis के ट्रीटमेंट के लिए कौन सी ड्रग का इस्तेमाल किया जाता है? फ्रेंड्स आप लोग क्वेश्चंस का राइट आंसर गेस करें। एन्यूरेसिस के ट्रीटमेंट के लिए कौन सी ड्रग का इस्तेमाल किया जाता है बच्चे में? फ्रेंड क्वेश्चंस का राइट आंसर है option number D, tricyclic anti depressants का उपयोग किया जाता है बच्चे में एन्यूरेसिस के ट्रीटमेंट के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों पर शेयर करें और फ्रेंड्स अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। Thank you for watching friends.